हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ fruit custard. तो fruit custard बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक लीटर दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो गाय का भी दूध ले सकते हैं, भैंस का भी दूध ले सकते हैं, जो भी आपके घर में अवेलेबल हो। तो दूध हमारा यहाँ पर हो रहा है गर्म। इसी दूध में से मैं थोड़ा सा दूध एक बाउल में निकाल लूँगी कस्टर्ड पाउडर का घोल बनाने के लिए। आप चाहें तो अलग से भी दूध ले सकते हैं। तो दूध हमने यहाँ पर रख दिया है बॉयल होने के लिए। तो यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ गाय का दूध। तो इसे मैं अच्छी तरह से बॉयल करूँगी करीबन 10 से 15 मिनट तक। तो दूध हमारा यहाँ पर हो चुका है अच्छी तरीके से बॉयल। हमें इसे लगातार चलाते रहना है और हमें साइड साइड से भी इस तरह से चलाते रहना है। तो मैं यहाँ पर गाय का दूध इस्तेमाल कर रही थी, इसलिए मैंने इसे ज़्यादा बॉईल किया। अगर आप भैंस का दूध ले रहे हैं तो आपको ज़्यादा बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम यहाँ पर कस्टर्ड पाउडर का घोल बनाएँगे। तो यहाँ पर मैं तीन स्पून इस्तेमाल कर रही हूँ कस्टर्ड पाउडर। अगर आपके पास छोटा स्पून है तो आप चार स्पून इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ब्लूबेरी फ्लेवर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आपको जो भी फ्लेवर पसंद हो आप वो फ्लेवर ले सकते हैं। तो घोल हमारा यहाँ पर बनकर है रेडी। तो अब दूध हो चुका है हमारा यहाँ पर अच्छी तरीके से बॉईल। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं यहाँ पर डालूँगी कस्टर्ड पाउडर का घोल। याद रखें, आपको एक साथ पर कस्टर्ड पाउडर का घोल नहीं डालना है, वरना इसमें काफ़ी लम्स आ जाएँगे और छोटे छोटे बबल्स आ जाएँगे, हमारा कस्टर्ड बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। तो हमें थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से कस्टर्ड पाउडर का घोल डालना है और लगातार इसे चलाते रहना है। तो कस्टर्ड पाउडर का घोल डालने के बाद मैं यहाँ पर डालूँगी शक्कर। आप चाहे तो शक्कर दूध बॉईल होते वक्त भी डाल सकते हैं। मैं कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद शक्कर डालती हूँ। तो करीबन मैं यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम शक्कर ले रही हूँ। आप अपने अंदाज से ले जितना आपको मीठा चाहिए। तो इसे हम अच्छी तरीके से बॉईल करेंगे करीबन पाँच से छः मिनट तक, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो यहाँ पर हमारा कस्टर्ड रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है, ये परफेक्ट है। इस तरह का कोड आपके स्पून पर है तो आप देख सकते हैं ये परफेक्ट है। अब हम करेंगे गैस को बंद। तो हम इसे रख देंगे कढ़ाई को एक साइड में ठंडा होने के लिए। मैं इसे फ्रिज में नहीं रखूँगी, बाहर ही रखूँगी ठंडा होने के लिए। ये अपने नॉर्मल टेम्परेचर पर जब तक आएगा तब तक हम फ्रूट्स को कट कर लेंगे। तो फ्रूट्स हम यहाँ पर कट कर लेते हैं। आपके पास जो भी फ्रूट हो आप उस फ्रूट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर केला, पैर, एप्पल, अनार के दाने ले रही हूँ। आपको जो फ्रूट्स पसंद हो आप वो फ्रूट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कस्टर्ड हमारा यहाँ पर हो चुका है ठंडा। हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे एक बाउल के अंदर।
तो अब हम एक एक करके सारे फ्रूट्स को मिक्स करेंगे। याद रखें, आपको पानी वाला फ्रूट्स नहीं लेना है, जैसे वाटरमेलन, ऑरेंज, इन फ्रूट्स का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। तो थोड़े से फ्रूट्स मैं यहाँ पर बचा के रखूँगी गार्निश करने के लिए। अब हम इसे अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स एक स्पून की मदद से। तो फ्रूट हमारा अच्छी तरह से हो चुका है मिक्स। अब हम इसे रखेंगे फ्रिज में एक से दो घंटे के लिए ठंडा होने के लिए। तो चलिए एक से डेढ़ घंटे के बाद देखते हैं। तो करीबन यहाँ पर मैं डेढ़ घंटे तक फ्रिज में रखी थी तो काफ़ी ठंडा हो गया है और देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो थोड़े से अनार के दाने मैं यहाँ पर बचा कर रखी हूँ गार्निश करने के लिए। आप चाहें तो यहाँ पर आइसक्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे थोड़े से मैं ड्राई फ्रूट्स भी डाल रही हूँ। आप चाहे तो काजू, बादाम, पिस्ता जो भी आपको पसंद हो आप उस ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमारा fruit custard बनकर रेडी है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।